नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Kumbh Rashi वालों के 10 रहस्य जो शायद आपको सोचने पर विवश कर दे। तो चलिए आज हम आपके दिल को छूते हैं। कुम्भ राशि वाले शनिदेव की प्रिय राशि है और इनका जो चिन्ह है, यानी कि आप देख रहे हैं एक व्यक्ति है जिसके कंधों पर घड़ा है, यानी बहुत सारे ज्ञान होते हैं इनमें और जो छलकता है। हर किसी को साथ लेकर चलने वाले, हर किसी को एक सही राह दिखाने वाले जो व्यक्ति होते हैं वो कुंभ वाले होते हैं। आज़ाद ख्यालों के होते हैं, किसी भी बंधन को स्वीकार करना इन्हें पसंद नहीं, किसी के अंदर रहना इन्हें पसंद नहीं, इन्हें किसी भी तरह से आप बांध नहीं सकते और ना ही ये अकेले रहना पसंद करते हैं। हमेशा ही आज़ादी की चाह रखने वाले खुद को बांध कर तो रखते हैं, लेकिन किसी ऐसे बंधन में जहां इनकी सामाजिक प्रतिष्ठा बरकरार रहे, यानी सबसे मिलजुल कर रहने वाले लोग होते हैं ये कुंभ वाले। आप कहीं भी जाएं, अगर कोई व्यक्ति आपको बहुत बिंदास अंदाज में आपसे मिलता है या चेहरे पर एक तेज दिखता है, आंखों में चमक दिखती है, तो समझ जाएं वो कुंभ वाले हैं, क्योंकि इनकी मुस्कान अपनी ओर सभी को आकर्षित कर सकता है। कुम्भ राशि वाले जो होते हैं, जिनसे भी बात करते हैं बिल्कुल दोस्ताना तरीके से, हर किसी को अपना दीवाना बनाने की काबिलियत होती है इनमें। कोई खास कुछ करते नहीं, लेकिन इनका चार्म ही अलग होता है। इनके आकर्षण से कोई भी बचकर नहीं निकल सकता। इनके दोस्त हों, इनका परिवार हो, सबको लेकर चलने वाले। और कुंभ वाले जो होते हैं हर समय सभी के, हम पहले भी आपको बता चुके हैं, कुंभ वाले जनता के बड़े वर्ग को फॉलो करते हैं और कोई ऐसे फील्ड में जाते हैं जहां ये बहुत सारे लोगों को ट्रीट कर सके। एक तो अकेलापन इन्हें पसंद नहीं, दूसरी ये हर किसी को साथ लेकर चलते हैं, हर किसी पर ट्रस्ट करते हैं और ये सबसे बड़ी कमजोरी है। ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा करना, कभी-कभी आलस्यपन शरीर में आ जाना और इस चक्कर में बड़े-बड़े मौके भी इनके हाथों से निकल जाते हैं। तो इन चीज़ों में आपको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। वैसे तो समाज की बात करें तो हर किसी के साथ एक ही तरह से रहते हैं, कोई भेदभाव नहीं करते और झगड़े लड़ाइयाँ जैसी चीज़ें इन्हें पसंद नहीं। बात हालांकि कम करते हैं, पर जितना भी करते हैं बहुत अच्छे। इनकी बात करने का तरीका अद्भुत होता है। लोग इनकी बातों को बार-बार सुनना पसंद करते हैं, इन्हें सुनना पसंद करते हैं, इनके करीब रहना पसंद करते हैं, क्योंकि मुर्दों में भी जान डाल दें ऐसी इनकी बात करने के तरीके होते हैं। लोगों से इतना प्यार करते हैं शायद हर कोई चाहता है उन्हें भी अटेंशन मिले और कुंभ वाले लगभग सभी को अटेंशन देते हैं। किसी भी महफिल की शान भी होते हैं। एक बार किसी से अगर दोस्ती कर लेते हैं तो निभाते हैं, पर दिल की बात किसी से शेयर नहीं करते और ना ही कभी आप इनके चेहरे को देखकर ये पता कर सकते हैं इनके मन में क्या चल रहा है। बहुत ईमानदार होते हैं और साफ दिल के होते हैं। इनकी बातों से तभी तो लोगों को प्यार हो जाता है। जो भी मन में आता है सब कुछ सबके सामने बोल देते हैं। और अगर हम कुम्भ राशि के लड़के हैं तो इनकी ढेर सारी लड़कियां होगी चाहने वाली, और लड़की है तो लड़के होंगे। हर कोई इनका फ़ैन भी होता है। हालांकि सब कोई इनसे प्यार करता है, पर ये दिल फेंक नहीं होते कुंभ वाले। जिनसे भी प्यार करते हैं अंत तक निभाते हैं और आदर्श सोच के होते हैं। कुम्भ राशि की जो लड़कियां होती हैं वो ईमानदार होती है, पर थोड़ी सी भावुक होती हैं। इनकी आंखें बोलती हैं, बहुत खूबसूरत आंखें, मुस्कान बहुत आकर्षक। और हालांकि घुल मिल तो जाएंगी, दोस्ती कर लेंगी, लेकिन इनके दिल में उतरने के लिए आपको थोड़ा सा वक्त लगेगा। हर किसी को दिल में जगह नहीं देते। वैसे तो इन्हें जो गंभीर व्यक्तित्व के लोग होते हैं या फिर जो इनकी सुने ऐसे लोग ही पसंद आते हैं। कुंभ वाले को गुस्सा भी आता है और एक बार जब गुस्सा आ जाए तो फिर ब्लास्ट होता है। और ये किसी की बातों से जल्दी मानते नहीं, इन्हें कुछ देर अकेला छोड़ दे ये खुद ही ठीक हो जाते हैं। पर हाँ, थोड़े से सनकी तो होते हैं। वैसे तो बात ज़्यादा बोलने से ये ज़्यादा काम करना पसंद करते हैं। इनका एक ही कहना होता है, किसी दूसरे पर ऑर्डर चलाने से अच्छा है खुद कर लो। अपने ऊपर इन्हें पूरा भरोसा होता है। वैसे तो कुंभ वालों की जितनी बात कही जाए वो कम है, क्योंकि इनके तरह शायद कोई भी समा नहीं बांध सकता। और आज़ादी भी बहुत, साथ ही अपने जीवन साथी के साथ बस बहुत अच्छे से रहते हैं। लेकिन अक्सर देखा गया है कि कुंभ वालों के वैवाहिक जीवन में हम ये नहीं कह पाएंगे कि बहुत अच्छा होता है। इनका वैवाहिक जीवन जो होता है ना, मिला जुला होता है। कभी बहुत अच्छा रहेगा, बहुत प्रेम, और कभी बहुत ख़राब। लगेगा जैसे दोनों एक दूसरे को काटने को दौड़ रहे हैं, लेकिन टूटता नहीं है इनका रिश्ता, चलता रहता है। तो ऐसे में अपने लिए थोड़ा सा सेटिस्फाइड करें तो बेहतर होगा। तो आज हमने कुंभ वालों के दिल को छूने की कोशिश की है। वैसे तो आपके बारे में जितना कहा जाए शायद कम होगा, लेकिन हम आपसे लास्ट में दो बातें कहना चाहेंगे। एक तो आप लापरवाही से बचिएगा और दूसरा किसी पर भी ज़्यादा विश्वास मत कीजिएगा। जुआ, सट्टा, एक्स्ट्रा मेडिकल अफेयर, रिलेशनशिप जैसी चीज़ों से बचिए, क्योंकि आप अक्सर इन क्षेत्रों में पहुंच जाते हैं और फंस जाते हैं। इनसे आपको बचना होगा। गलत संगति, गलत काम से बचना है। और शनिदेव का रत्न अगर धारण करते हैं सलाह लेकर तो बहुत अच्छा है। वैसे जहां लोग आपको सुनते हो, समझते हो, ऐसा क्षेत्र आपको नेतृत्व करना चाहिए, आप सफल होंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।